ईसलाम अलेकुम एवरिवन वेलकम तो धूभिविवन वार्ट तो फाइनली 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 आप लोगों का महारी प्लेगे का को शुरू हो चुका है और आज है क्लास नंबर वण तो इस class में हम सीखेंगे MediBank Paint के Interface देखेंगे और साथ में New Canvas कैसे create करना ये भी देखेंगे ठीके तो सबसे पहले आपका जैसे हम MediBank Paint ये Android version है ठीके Android mobile version तो जैसे हम MediBank Paint open करेंगे तो कुछ इस तरह का interface आएगा सबसे पहले आपने account create कर लेना है यहां उपर से बहुत एजी लिए account create हो जाता है और फिर भी अगर किसी को account create करना ना आई तो यार फूछ लेना मैंने Facebook पे एक group बनाए है खास इसलिए कि किसी का कोई question है कुछ पूछना है या कुछ homework दिखाना है तो उसमें आप submit कर सकते हैं उस group का link मैं दे दूंगी नीचे description में ठीके तो शुरू करते हैं सबसे पहले यापका interface आजाएगा इसमें आपके पास कुछ options है सबसे पहले option new canvas आप new canvas प्लिएट कर सकते हो obviously उसके बाद previous है आपके पिछला काम होगा वह आएगा ठीके जो आपने पहले जो काम किये last time वह यहां से आएगा इस पाप क्लेक करेंगे तो वह काम आएगा ठीके इसके बाद आपके बाद में my gallery इसमें जितने भी आपने जितने भी आपका artwork आपने सेफ किया होगा वह सब यहां आएगा ठीके माई gallery में इसके बाद में पास option है library यह में दिखाती हूँ library में जैसे आप click करेंगे तो यहां आपके पास mediving paint की तरफ से आपके पास कुछ प्रैक्टिस करने के लिए कुछ coloring pages दिये में ठीके जैसे के आपको tracing सीखनी है या colors fill कैसे करने है वो सीखने है तो आप यहां से चाहो तो चूज कर सकते हो ठीके वैसे मैं इस course भी सब सिखाऊंगी लेकिन आप इनको भी उस कर सकते हो अगर करना चाहो ठीके तो अब हम new canvas देख रहे हैं new canvas कैसे करते हैं सब्सक्राइब आप new canvas पर जैसे क्लिक करेंगे यहां आपको शो कर रहे हैं कि अभी जो आपने select किया हुआ है canvas का size वह यह है 2500 pixels width और height ठीके इसको हम edit कर सकते हैं यहां से जैसी अब edit के button पर क्लिक करेंगे यहां को बस कुछ options आ जाएंगे width और height, dpi, paper size यहां से आप width and height select कर सकते हो जो भी आप रखना चाहो मैं अभी for example 1500 pixels width और height लेती हूँ ठीके यहां पर आपके बस pixels और centimeter option है ठीके आप इसको चाहो तो pixel से convert कर centimeter पर भी कर सकते हो ठीके मैं भी pixel पर ही रहें देती हूँ इसके बात नेचे आपके बास option is dpi, dpi का मतलब होता है dot per inches ठीके dot per inches का मतलब यह होता है कि आप जब अपना artwork जो अपने बनाया है उसको जब आप print कर वाओगे तो आपके एक इंच में कितने dots होंगे ठीके इसकी maximum value आप 600 रख सकते हैं ठीके जत्ती जादा value होगी उतने अच्छी quality का आपका print होगा ठीके इस चीज को याद रखना तो इसके maximum value 600 रख सकते हैं ठीके और इसके बाद आपके नीचे option है paper size यहां के पास कुछ standard paper sizes है ठीके A4, A5, A6, B5 ठीके आपको किसी specific size का paper चाहिए जैसे के A4 तो यहां से आप select कर सकते हो तो यह आपको canvas A4 size में आएगा ठीके मैं अभी इसको 1500 ही कर देती हूँ इसके बाद आपा नीचे option है color specifications ठीके color specification में यह होता है कि आपका canvas है वह आपको किस color में आए ठीके by default यह white है ठीके आप इसका color change कर सकते हो पिंक कर सकते हो कुछ भी कर सकते हो ठीके यह अभी white है मैं इसको white पर ही रहने देती हूँ ठीके इसके बाद यह clear का option है इससे आपके पास आएगा transparent background ठीके तो मैं इसको white पर छोड़े और okay कर देंगे तो जो अभी आपने जो आपके आपके बाद चुट उसा एक time lapse का option है यह इसलिए होता है जैसी आप इसको टिक कर देगे तो इससे क्या होगा कि जो आप artwork बना रहे हैं तो आपका जो बनाने का सारा प्रोसेस होगा वो record हो जाएगा ठीके तो आपने बहुत सारे आर्टेस की वीडियो देखे होंग समझे रहे ना आप तो पस इसलिए होता है time lapse ठीक आप इसको टिक कर दो कि तो recording होने चुट कि मैंने वापिस अंटिक कर दिया ठीके हम इसको create पर क्लिक कर देंगे यह आपका canvas हो गया ready ठीके तो यह थी class number one of medieval paint next class के लिए सबसे पहले channel को सब्सक्राइब कर दें भूलना मत और इंशाला जिदी मिनेंगे next class में अला हाफिस